हेलो दोस्तों, Kurukshetra darshan में आपका हार्दिक स्वागत है। आइए आपको आज लेकर चलते हैं एक ऐसे रहस्यमय मंदिर जहां पर हर वर्ष नाग और नागिन भगवान शिव के दर्शन के लिए आते हैं। और video में आगे बढ़ते हैं और आपको मंदिर की तरफ लेकर चलते हैं। जैसे कि भगवान शिव हिंदू धर्म के प्रमुख देवताओं में से एक है और भगवान शिव को कई नामों से जाना जाता है और इनको देवों का देव महादेव भी बोला जाता है। जैसे कि भगवान शिव को Shivshankar, bholenath, neelkanth, sangmeshver कई नामों से पुकारा जाता है। और इसी तरह भगवान शिव के इस दुनिया में हजारों मंदिर हैं और मान्यताओं के अनुसार कुछ ऐसे मंदिर हैं जहां पर भगवान शिव शिवलिंग के रूप में विराजमान है। ऐसे ही एक मंदिर में आज हम आपको लेकर जा रहे हैं जो कि Haryana के Kurukshetra जिले के Pehowa के निकट स्थित चार से पाँच किलोमीटर की दूरी पर गांव arunay में स्थित है और यह Sangmeshver Mahadev mandir के नाम से प्रसिद्ध है। और यहाँ पर दूर दूर से भक्तगण लाखों की संख्या में भगवान शिव के दर्शन के लिए मंदिर में आते हैं। हर महीने त्रयोदशी के अवसर पर कई भक्तगण मंदिर में आते हैं और सावन के महीने में यहाँ पर भक्तगण भगवान शिव की दिन भर आराधना करते हैं। और जैसे कि भगवान शिव जिन भक्तों की भक्ति से प्रसन्न होते हैं तो उनको मनवांछित फल देते हैं। आइए हम आपको इस मंदिर से जुड़ी खास और दिलचस्प बातें बताते हैं। जैसे कि भगवान शिव के मंदिर वास्तुकला और रहस्यों के लिए जाने जाते हैं और इन रहस्यों के बारे में आज तक कोई कुछ नहीं समझ पाया है। कोई इन्हें ईश्वरीय शक्ति बताता है और कोई इन्हें भगवान के चमत्कार बताता है। और ऐसा ही चमत्कारी मंदिर स्थित है Kurukshetra जिले के गांव arunay में। इस मंदिर में भक्तों की अटूट श्रद्धा है और हर वर्ष नाग और नागिन का जोड़ा भगवान शिव के दर्शन के लिए यहाँ पर आता है। और Sangmeshver Mahadev mandir लोक कथाओं और चमत्कारों की वजह से काफ़ी प्रसिद्ध है। ऐसा बताया जाता है कि ऋषि विश्वामित्र के श्राप से मुक्त होने के लिए देवी सरस्वती ने यहीं पर भगवान शिव की आराधना की थी।
जबकि यहाँ पर साल में नाग और नागिन के जोड़े को इस मंदिर में देखा जाता है और इस मंदिर में इनके दर्शन के लिए भक्तों की भीड़ उमड़ जाती है और इस नाग और नागिन के जोड़े ने अभी तक किसी भी श्रद्धालु को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया है और यह जोड़ा कुछ देर तक भगवान शिव की शिवलिंग की परिक्रमा करता है और परिक्रमा करने के बाद यह चला जाता है। और यह भी एक रहस्य बना हुआ है कि यह जोड़ा कहाँ से आया और कहाँ पर जाता है, अभी तक इसका भी कोई पता नहीं लगा पाया है। यह मंदिर अरुणा और सरस्वती नदी के संगम का स्थल है और इस मंदिर के पास से सरस्वती नदी गुजरती है। पुराणों के अनुसार ऐसा बताया जाता है कि महर्षि वशिष्ठ और महर्षि विश्वामित्र के बीच में एक दूसरे से अधिक तपोबल हासिल करने की होड़ लगी हुई थी। महर्षि विश्वामित्र ने सरस्वती को छल से महर्षि वशिष्ठ को उनके आश्रम तक ले जाने की बात कही थी, ताकि वो महर्षि वशिष्ठ को समाप्त कर सके। और सरस्वती देवी श्राप के डर से महर्षि वशिष्ठ को अपने तेज बहाव के साथ महर्षि विश्वामित्र के आश्रम तक ले आई थी। लेकिन जब महर्षि विश्वामित्र महर्षि वशिष्ठ की ओर बढ़ने लगे, तब और सरस्वती देवी महर्षि वशिष्ठ को पूरब की ओर बहाकर ले गई। इस बात पर महर्षि विश्वामित्र क्रोधित हो गए और महर्षि विश्वामित्र ने सरस्वती को खून से भरकर बहने का श्राप दे दिया था। महर्षि विश्वामित्र के श्राप से सरस्वती नदी खून के बहाव के साथ बहने लगी, जिसके परिणाम स्वरूप इसके किनारों पर राक्षसों का जमावड़ा लगने लगा। भगवान विश्वामित्र ने सरस्वती देवी को यहाँ पर प्रकट हुए शिवलिंग की आराधना करने के लिए बोला और देवी सरस्वती ने इसी तीर्थ पर भगवान शिव की आराधना की और भगवान शिव की आराधना कर भगवान शिव ने उन्हें विश्वामित्र के द्वारा दिए गए श्राप से मुक्त कर दिया। देवी सरस्वती को जलधारा के रूप में फिर से भर दिया और तभी से यहाँ पर भगवान शिव की आराधना शुरू हो गई। श्री पंचायती महानिर्वाणी अखाड़ा की देखरेख में इस मंदिर में व्यवस्थाएं की जाती हैं। महाशिवरात्रि के अवसर पर यहाँ पर एक वार्षिक मेले का आयोजन भी किया जाता है। सावन महीने में कांवड़िए यहाँ पर लाखों की संख्या में भगवान शिव की शिवलिंग पर जल अभिषेक करते हैं और इस मंदिर की ऐसी मान्यता भी है, यहाँ पर अगर जल अभिषेक, पूजा और वट वृक्ष पर धागा बांधने पर सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। नदियों के इस संगम के द्वारा ही इस प्राचीन shiv mandir का नाम sangmeshver पड़ा। सावन महीने में कांवड़िए यहाँ पर भगवान शिव का गंगा जल के साथ अभिषेक करते हैं और नतमस्तक होते हैं। यहाँ पर भगवान शिव की शिवलिंग को फूलों और अन्य सजावटी सामान से काफ़ी सजाया जाता है और यहाँ पर देश के अलग-अलग हिस्सों से भक्तगण इस प्राचीन मंदिर में भगवान शिव के दर्शन के लिए आते हैं। मंदिर के पुजारियों के द्वारा बताया जाता है कि यह स्वयं भू शिवलिंग है, जो कि ऋषि मुनियों की कठोर तपस्या के फलस्वरूप धरती से प्रकट हुआ है। और मान्यताओं के अनुसार जैसे कि सावन महीनों में भगवान शिव का धरती पर वास होता है, इसलिए सावन महीने में यहाँ पर दूर-दूर से भक्तगण भगवान शिव के दर्शन के लिए आते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे YouTube चैनल Kurukshetra Darshan को सब्सक्राइब करना न भूलें और आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, Kurukshetra Darshan के नाम से पेज है। Thank you for watching video. Bam bam Bhole.